मां समझ कि कुछ वाली धरना सोत्रों के कनी केरा में युफ्ती का शव मिलने से संसर निखल गई वाके पर पहुंची उपुलिस ने मामला दर्श कर मामले की जाश शुरू कर दी कुछ बच्व ने शव को नाले में रिखा कि उसके बाद गावालों को उसके सूचना दी गई शवसी गाव में और मुझे लिसे नबर बतादे गोडाम में भीशे आग लग गई है मंडी परिस्टर में ये बड़ा हाथ सा हुआ है तस्वीरों में आप देख सकते हैं चैंबर ओफ कॉमर्स के अदिफ का ये गोडाम है जहां पर आग लगी आग से लाखों का सामान जल कर खाक हुआ है आग लगने की वज़ों का खुलासा फिलाल नहीं हो पाया है बड़ी तादाद में वहाँ पर लोग मौदूद है और आग बुजाने का प्रयास यहाँ पर किया जा रहा है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कितनी भयानक आग यहाँ पर लगी है दूआ उठा है बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर पहुँचे है अब जान करें गले रोगे तस्वीरों में लोगी कुछ पता चल पाया आखर किया वज़े रही जिस वज़े से इतना बड़ा हाथ्सा हो गया है आपर देखे बता दूँ कि यह पूरा मामला है सिटी को त्वाली थानाथ शेतर के मंडी परिशार इस्तित रहाईसी इलाके का है जहां पास अध्यात कारण से आज़जनी की घटना होई है और पुलीस फिल हर अभी तक जिस तरह के से बात कर रही है पुलीस के मुताबिक गटना की वज़ा साथ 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 कर्षी बता जा रही है क्योंकि जिस इलाके में गटना गटी है और इसके अलावा वहां पर चिंबर आफ कमर्स जो प्रेम आ रहे है उन्नीक गुदाम है और गुदाम में किराने के शमान रखा हुआ था किराने जिसमें बिस्किर्ट तेल जाए अन्ने किंटी समान लाकुर समान जलकर खाक हो गया है और वहीं दमकल वहां मौके पर पहुँचकर आजबुजाने की कोचित कर रहे हैं लेकिन अभी तक आज़ पर कापू नहीं पाया गया है इसके अलावा जो आस पास के माहौल में क्योंकि रहे हैं रोल्ट गोदा कि आज़ आजबुजाने की कोचित में लगे हुए है लेकिन उनका साथ तर पर कहना है कि अभी जिस तरीके से साथ कट सर्कित की बाद सामने आ रही है जिए अग लगी अंदर कोई मौजूद था क्या अभी अभी आग लगी है कोच यह की सामने आपाई कोई अंदर ता और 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 अचनक आज जबने की खबर जैसे हूं सहर में हरकं मत जाती है क्योंकि यह रहाएं इस हीating लाका है और काफी यहाँ पास चहल पाल भी रहते है लोगों कि क्योंकि पूरा-पूरा विहाराइती इस आख वाना तर प्ड़ी बात यह कि आज आज अगरिनी जिल